Assalam walekum friends, welcome back to my channel HP home kitchen. आज मैं आपसे शेयर करती हूँ घर पे ही इजी तरीके से परफेक्ट Chilli flakes आप किस तरह बनाएंगे। आजकल हर recipes में हम Chilli flakes का यूज़ बहुत ज़्यादा करते हैं, तो इसे घर पे इजी तरीके से आप किस तरह बनाएं वो मैं आपसे शेयर करूँगी। बाहर से सत्तर या अस्सी रुपये में पचास ग्राम आप ये Chilli flakes ख़रीदते हैं, घर पे ही बीस रुपये की मिर्ची से आप Chilli flakes किस तरह बनाएँ चलिए देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करके अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलें। चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने बीस रुपए की सत्तर ग्राम मिर्ची। मिर्चियों को मैंने फ्रिज में आधे घंटे के लिए रख दिया था ताकि ये कड़क हो जाए। अदरवाइज़ आप इसे धूप में भी एक घंटे के लिए रख सकते हैं ताकि ये थोड़ी कड़क हो जाए। तो यहाँ पर देखिए फ्रिज में रखने से ये काफ़ी क्रिस्पी हो जाती है, हाथ से ही इस तरह से ईजीली ब्रेक हो जाती है ये। तो यहाँ पर सारी मिर्चियों के हमें डंठल को ऊपर की निकाल लेना है। तो यहाँ पर सभी मिर्चियों की मैंने ऊपर की डेट्स को निकाल लिया है। अब इसे हम मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमें इसकी बीज वगैरह कुछ नहीं निकालना है, डायरेक्ट ऐसे ही हम इसे मिक्सी में ऐड कर देंगे और इसे हम दो सेकंड के लिए बस कोर्सली पीसेंगे। देखिए इस तरीके का, ज़्यादा पाउडर नहीं बनाना है। यहाँ पर देख सकते हैं आप हमारी परफेक्टली Chilli flakes बन के रेडी है। इस तरह की Chilli flakes मार्केट में भी नहीं मिलती है, इतनी फ्रेश और इजी तरीके से कम पैसों में इस तरह की Chilli flakes आप घर पे ही बना सकते हैं। तो घर पे ही इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करके फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर या देखिए इस तरीके का मेरे पास पुराना Chilli flakes की डब्बी थी तो उसमें मैंने इसे स्टोर करके रखा है। इस तरह आप भी इसे स्टोर करके रखिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.